हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे CUET 2022 exam की डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट हिस्ट्री की। हिस्ट्री का अपना ये सेकंड वीडियो है, यानी कि चैप्टर सेकंड। देखिए एनसीईआरटी में अगर आप इसका चैप्टर देखेंगे तो इसका नाम मिलेगा राजा किसान और नगर, और इसका एक नया नाम है जो आपको सिलेबस में मिलता है वो है political and economic history how inscription tell a story. ठीक है, तो दोनों जगह कंटेंट जो है वो आपका बिल्कुल सेम है, केवल नाम ही बदला हुआ आपको मिलेगा। और आप हमारे नए चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, एकलव्य स्नातक। यहाँ पे आपको ग्रेजुएशन से रिलेटेड वीडियोस मिलेगी अलग अलग सब्जेक्ट की, क्योंकि अब आप ट्वेल्थ पास हो, हो जाएंगे, उसके बाद ग्रेजुएशन में जाएंगे, आप डीयू में एडमिशन लें, एसओएल में लें, एनसी वेब में लें या इग्नू में लें, जहाँ पे भी आप एडमिशन लेते हैं तो आपको उनका कंटेंट हमारे एकलव्य स्नातक चैनल पे मिल जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं क्वेश्चन। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे है कि अभिलेख शास्त्र किसे कहते हैं। ऑप्शन है अभिलेख के अध्ययन को, खुदाई में मिले अवशेषों को, पुरातत्व स्रोतों को, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए अभिलेखों के अध्ययन को ही अभिलेख शास्त्र कहा जाता है। बहुत ही आसान है, सिंपल है। तो I hope आपको ये याद होंगे ये क्वेश्चन पहले से ही। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो जेम्स प्रिंसेप थे इन्होंने किन लिपियों का अर्थ निकाला था। ऑप्शन में है ब्राह्मी और ग्रीक, खरोष्टी और पाली, ब्राह्मी और खरोष्टी, और इनमें से कोई नहीं। तो इन्होंने क्या किया था, ब्राह्मी और जो खरोष्टी लिपि है इसका अर्थ निकाला था। और कब निकाला था, 1838 में। ठीक है, एग्जैक्ट बता रहा हूं आपको, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ब्राह्मी और खरोष्टी लिपियों का अर्थ कब निकाला था। अभी मैंने आपको बताया 1838। अब ऑप्शन में देखिए, इसमें ऑप्शन दे रखा है 1820 के दशक में, 1830 के दशक में, 1840 के दशक में, 1850। अब देखिए दशक का मतलब यहाँ पे 10 साल है। 1820 के दशक का मतलब है 1820 से लेके 1830 तक, और 1830 का दशक का मतलब है 1830 से लेके 1840 तक, और 40 के दशक का मतलब आप समझ जाएंगे 1840 से लेके 50 तक। ठीक है, तो अब हम हमने ये आंसर में देख, देखना है कि कौन से दशक में 1838, तो 1838 किस में आएगा, 1830 से लेकर 1840 वाले के बीच में। तो यानी कि अपना आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा, बी, 1830 के दशक में इसका सही आंसर है। अगला क्वेश्चन है कि जेम्स प्रिंसेप जो थे वो कौन थे। ऑप्शन में है चिकित्सक थे, मानचित्रकार थे, या ईस्ट इंडिया कंपनी के अधिकारी थे, या इनमें से कोई नहीं। तो देखिए सी ऑप्शन आपका यहाँ पे सही हो जाएगा, ये जो थे ये ईस्ट इंडिया कंपनी के एक अधिकारी थे। अगला है कि बौद्ध ग्रंथों के अनुसार डैश सबसे प्रसिद्ध शासक है। तो देखिए अशोक जो है ना, मौर्य वंश के शासक, ये सबसे प्रसिद्ध शासक माने जाते हैं बौद्ध ग्रंथों के अनुसार। ठीक है, तो सी ऑप्शन आपका यहाँ पे क्या है, करेक्ट है।
पत्थर, धातु या मिट्टी के बर्तन जैसी कठोर सतह पर जो खुदे हुए होते हैं, जो खुदे हुए अक्षर मिलते हैं, वो डैश कहलाते हैं। क्या उसको हम पांडुलिपि कहेंगे? नहीं, पांडुलिपि तो हाथ से लिखी हुई किताब होती है, पत्थर वगैरह पे थोड़ी होती है ये, तो पांडुलिपि नहीं होगा। ताम्रपत्र भी उसको नहीं कहा जाएगा, इसको अभिलेख कहा जाएगा, ठीक है। यानी कि अपना आंसर क्या हो जाएगा यहाँ पे, सी ऑप्शन अपना सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि प्राचीनतम अभिलेख जो है वो कौन सी भाषा में लिखे मिले हैं? तो देखिए जो प्राचीनतम अभिलेख मिलते हैं ना ज्यादा से ज्यादा वो प्राकृत भाषा में मिले हैं। मतलब अगर प्राचीनतम अभिलेखों की बात करें तो मोस्टली अभिलेख प्राकृत भाषा में आपको मिलेंगे, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, थोड़ा इसको याद रखना, पेपर में पूछा जा सकता है। अगला है कि आरंभिक भारतीय इतिहास में छठी शताब्दी ईसा पूर्व को एक महत्वपूर्ण परिवर्तनकारी काल के रूप में क्यों देखा जाता है, ठीक है, इसके पीछे क्या कारण है? तो ऑप्शन देखो एक बार, आरंभिक राज्य और नगरों का उदय हुआ, बिल्कुल सही है, इस समय में आरंभिक और, और जो राज्य थे और नगरों का उदय हुआ था। अगला है लोहे का बढ़ता प्रयोग, ये भी बिल्कुल सही है क्योंकि लोहे का प्रयोग जो था वो भी मतलब काफी बढ़ रहा था। इसी काल में सिक्कों का विकास भी हुआ था, कई तरह के सिक्के आ गए थे, तो ये भी सही है। यानी कि अपना आंसर क्या हो जाएगा, उपरोक्त सभी के कारण, यानी कि मतलब ये तीनों ही ऑप्शन यहाँ पे सही है, तो आंसर अपना डी हो जाएगा, उपरोक्त सभी। अगला प्रश्न है कि ओलिगार्की से क्या अभिप्राय है? तो देखिए ओलिगार्की का मतलब होता है समूह का शासन, यानी जब कोई समूह शासन करे तो उसको ओलिगार्की कहा जाता है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी जो है आपका ये हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर। अगला प्रश्न देखिए, लगभग डैश से संस्कृत में ब्राह्मणों ने धर्मशास्त्र नामक ग्रंथ की रचना शुरू की थी। ऑप्शन में है दूसरी शताब्दी ईसा से, तीसरी शताब्दी, चौथी शताब्दी और छठी शताब्दी। ये आपको चार ऑप्शन दे रखे हैं, तो इसका सही आंसर आपका हो जाएगा छठी शताब्दी ईसा से, ठीक है, ये शुरू हुआ था। अगला प्रश्न देखेंगे, इससे पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपको कोई डाउट हो, कुछ समस्या आ रही हो तो आप मुझे मैसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं, Eklavya Study Point या मेरा यूजर नेम है और मेरा नाम है सत्येंद्र प्रताप, ठीक है। अगले क्वेश्चन को देखो कि छठी से चौथी शताब्दी बीसी में, यानी यहाँ पे ईसा पूर्व की बात चल रही है, ठीक है, ईसा पूर्व में डैश सबसे शक्तिशाली महाजनपद बन गया था। ऑप्शन है कौशल, कुरु, पांचाल या इनमें से कोई नहीं। तो इसका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। देखो छठी से चौथी शताब्दी बीसी की बात करें तो जो मगध था वो सबसे शक्तिशाली बना हुआ था, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन में आपको कहीं पे भी मगध तो दिया ही नहीं है, तो अपना आंसर क्या हो जाएगा, इनमें से कोई नहीं। लेकिन मान लो अगर ऑप्शन में मगध दे रखा होता तो आपको मगध क्लिक करना था, टिक करना था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि मगध जो है वो शक्तिशाली होने के क्या कारण थे। ऑप्शन देखिए, अच्छी खेती बिल्कुल सही है, लोहे की खदानें भी थी, हाथी भी उपलब्ध थे, तो आंसर अपना हो जाएगा उपरोक्त सभी। नेक्स्ट है कि आरंभ में मगध की राजधानी डैश थी, ठीक है, तो इसका आंसर है राजगृह, इसको राजगीर कहा जाता था, प्राकृत पुराना नाम जो है राजगीर भी कह सकते हैं हम इसको।
ठीक है, तो ये था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अशोक के पश्चिमोत्तर में मिले अभिलेखों में किन भाषाओं का प्रयोग किया गया था। अब यहाँ पे थोड़ा ध्यान दीजिए, ध्यान दीजिए इस क्वेश्चन पे। यहाँ पे पूछा जा रहा है पश्चिमोत्तर में मिले अभिलेखों में, तो पश्चिमोत्तर अगर आपसे क्लियर ये पूछा जाए कि पश्चिमोत्तर, तब आपको आंसर लगाना है अरेमाइक और यूनानी। लेकिन एक चीज का ध्यान रखना, अशोक के जो अगर क्वेश्चन ऐसे पूछ लें अशोक के अधिकतर अभिलेख किन भाषा में मिले थे, तब आंसर आपका प्राकृत होगा। यानी कि अशोक के जो भी अभिलेख मिले हैं मोस्टली 80-90% अभी से ओ, सॉरी अभिलेख जो होंगे वो आपको कौन सी भाषा में मिलेंगे, प्राकृत में मिलेंगे। लेकिन कुछ ऐसे अभिलेख हैं जो कि पश्चिमोत्तर में मिले हैं, और पश्चिमोत्तर में जो मिले हैं वो अरेमाइक और यूनानी भाषा में है। तो इस क्वेश्चन में जो बारीकी है वो आपको समझनी है कि कैसे आपको क्वेश्चन घुमा के कंफ्यूज किया जा सकता है। तो दोनों पॉइंट आपको पता होने चाहिए। ज्यादातर अभिलेख किसमें मिले, प्राकृत में, पश्चिमोत्तर में किसमें मिले, तो अरेमाइक और यूनानी में। तो ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य की स्थापना डैश ने की, किसने की थी, चंद्रगुप्त मौर्य ने की थी। और किसकी सहायता से की थी, तो कौटिल्य की सहायता से। कौटिल्य को चाणक्य भी कहा जाता है और इनका विष्णुगुप्त नाम भी है। ठीक है, ये फेमस जो है चाणक्य के नाम से है, थोड़ा ये याद रखना। तो ऑप्शन यहाँ पे बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कलिंग का संबंध जो है वो किस राज्य से है, तो उड़ीसा से इसका संबंध है। और टेलीग्राम ग्रुप जरूर ज्वाइन कर लो आप, टेलीग्राम ग्रुप इंपॉर्टेंट है आपके लिए क्योंकि यहाँ पे सारी की सारी जो अपडेट आपको मिलती रहेगी। CUETESP ये टेलीग्राम पे सर्च करना है, वहाँ पे आपको सारी जो भी CUET से रिलेटेड अपडेट हमारी होगी आपको वहीं पे मिलेगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि अर्थशास्त्र की रचना जो है वो किसने की थी, तो अर्थशास्त्र की जो रचना की थी वो किसने की थी, ठीक है, कौटिल्य। इनको क्या कहा जाता है, इनको चाणक्य भी कहा जाता है। अब यहाँ पे अर्थशास्त्र को आप इकोनॉमिक्स मत समझ लेना, क्योंकि आज के समय में इकोनॉमिक्स को अर्थशास्त्र कहते हैं। ये अर्थशास्त्र जो पुस्तक थी ये राजनीतिक सिद्धांतों के ऊपर थी, ठीक है, इकोनॉमी के ऊपर नहीं थी, कहीं आप उसे गलत समझो, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। अगला क्वेश्चन है कि इंडिका जो है पुस्तक ये किसने रची थी, क्योंकि इससे मौर्य साम्राज्य की जानकारी मिलती है। तो ये मेगस्थनीज जो था, राजदूत जो था, ये भारत आया हुआ था, इसने भारत को देखा, भारत को समझा, उसके बारे में जानकारी जो लिखी वो इंडिका नामक पुस्तक में लिखी। अगला क्वेश्चन है कि कलिंग पर विजय किसने प्राप्त की, चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार, अशोक और इनमें से कोई नहीं। चार ऑप्शन दे रखे तो अशोक इसका आंसर हो जाएगा सही, यानी कि आप सी ऑप्शन जो है वो सही लगा दोगे। ठीक है, अगला क्वेश्चन है कि डैश पहला सम्राट था जिसने अधिकारी और प्रजा के लिए संदेश प्राकृतिक प्राकृतिक पत्थरों और पॉलिश किए हुए स्तंभों पर लिखवाए थे। तो सबसे पहले ऐसा अशोक ने किया था। स्वर्णगिरी जो होता है इसका शाब्दिक अर्थ क्या होता है, इसका मतलब होता है सोने का पहाड़। ठीक है, और निम्नलिखित में से कौन से दो लंबी दूरी वाले महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग पर स्थित है? कौन से दो क्षेत्र ऐसे हैं जो लंबी दूरी वाले व्यापार मार्ग जो है उस पर स्थित है? ऑप्शन ध्यान से देखो एक बार, मगध और तक्षशिला, सुवर्णगिरी और उज्जैनी, तक्षशिला और उज्जैनी और उपरोक्त सभी। तो इसका आंसर हो जाएगा सी, तक्षशिला और जो उज्जैनी है ये बहुत ही महत्वपूर्ण व्यापार मार्ग पर स्थित है। अगला क्वेश्चन है, महामात अधिकारी जो होते थे, जो अधिकारी होते थे, इनका काम क्या होता था? तो देखिए अशोक ने इनकी नियुक्ति की थी धम्म के प्रचार के लिए, ठीक है, धम्म का प्रचार करने के लिए की गई थी। अगला है कि ब्राह्मणों को दान में दिए जाने वाला भूभाग जो है उसको क्या कहा जाता है? तो उसको अग्रहार कहा जाता है, इंपॉर्टेंट है और हो सकता है पेपर में पूछ ले, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा शासक मध्य एशियाई मूल के हैं? तो देखो जो शक शासक थे ना, शक शासक, ये मध्य एशियाई मूल के थे, तो इंपॉर्टेंट है आपको ये भी याद रखना, ये पेपर में पूछे जाते हैं ऐसे बारीक क्वेश्चन। कुषाण शासकों ने अपने नाम के आगे क्या उपाधि लगाई थी? तो ये अपने आप को देवताओं के समान मानते थे, तो अपने आप को ये देवतुल्य कहते थे, ठीक है, देवतुल्य कहते थे। लेकिन अब यहाँ पे देखो आपको ऑप्शन मैंने दे रखा है करीब, लेकिन देवतुल्य मानते थे, पर इसका सही आंसर हो जाएगा देवपुत्र की उपाधि। देवपुत्र, देवपुत्र का मतलब है देवताओं के पुत्र और जो देवताओं के समान हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने दोनों ऑप्शन काफी क्लोज रखे हैं तो कंफ्यूज नहीं होना है। तो देवपुत्र उपाधि लगाते थे और इसका अर्थ क्या होता है? देवताओं के समान, देवताओं की तरह। अगला क्वेश्चन है कि गुप्त शासक जो थे, गुप्त शासकों का इतिहास डैश की सहायता से लिखा गया था। किसकी सहायता से लिखा गया था? ऑप्शन है साहित्य जो मिला या सिक्के जो मिले या अभिलेख जो मिले, इनकी सहायता से। तो आंसर हो जाएगा सभी, यानी ये सारे ही चीजें इसमें सही है, तो उपरोक्त सभी हो जाएगा आंसर। प्रयाग प्रशस्ति, ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति जो है ये ठीक है, प्रयाग प्रशस्ति की रचना किसने की थी? तो ऑप्शन देखिए नागार्जुन, पाणिनि, अश्वघोष और हरिसेन। तो इसकी रचना हरिसेन ने की थी और ये प्रयाग प्रशस्ति बहुत ही फेमस है, ठीक है, ये पेपर में पूछते हैं। और इसको एक और नाम है इसका, उसका नाम है इलाहाबाद, इलाहाबाद स्तंभ अभिलेख, इस नाम से भी ये जाना जाता है, ठीक है, इंपॉर्टेंट है बहुत ज्यादा, पेपर में पूछा जा सकता है। सुदर्शन झील जो है इसकी मरम्मत किसने करवाई थी? रुद्रदमन ने, इंपॉर्टेंट है, ये भी पेपर में काफी आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पाली भाषा में गहपति का मतलब क्या होता है? देखो छोटे किसान के लिए भी ये यूज किया जाता है, जमींदार के लिए भी ये शब्द यूज किया जाता है और घर के मुखिया को भी कहा जाता है, घर के जो मुखिया है उसके लिए भी कभी-कभी ये शब्द यूज किया जाता था। तो यहाँ पे आंसर में आपको ए और बी दोनों ही लगाना है, ठीक है। हर्षचरित जो है वो किस भाषा में लिखी हुई है? ठीक है, तो ये संस्कृत भाषा में लिखी हुई है, ठीक है, संस्कृत भाषा में लिखी है और किसने लिखी है? बाणभट्ट ने लिखी है। तो हर्षचरित जो है बाणभट्ट ने लिखी है, कौन सी भाषा में लिखी है? संस्कृत भाषा में लिखी है। और ये किसकी जीवनी है? तो ये जो राजा हर्षवर्धन थे, ठीक है, राजा हर्षवर्धन, इनकी जीवनी है, इंपॉर्टेंट है। और इसके लेखक कौन है? अभी मैंने आपको बताया कि बाणभट्ट जो थे इन्होंने लिखी थी। तो ऑप्शन ए देखिए एक बार, ठीक है, बाणभट्ट जो है इन्होंने लिखी थी, संस्कृत भाषा में लिखी थी, पूछा जा सकता है क्वेश्चन। प्रभावती गुप्त जो है वो किसकी पुत्री है? तो ये चंद्रगुप्त जो द्वितीय है, यानी चंद्रगुप्त द्वितीय, इनकी पुत्री थी, ठीक है।
निम्नलिखित में से किसे श्रेणी कहा जाता था? तो श्रेणी जो है एक तरह से ये व्यापारियों का ग्रुप होता था, तो इसे हम कह सकते हैं व्यापारियों का संघ, यानी कि व्यापारियों का ग्रुप। अगला क्वेश्चन है पेरिप्लस। ये पेरिप्लस जो है यूनानी भाषा का शब्द है, आपको समझ में नहीं आएगा शायद ये। तो पेरिप्लस जो यूनानी भाषा का शब्द है, तो इसका अर्थ क्या होता है? तो ये देखिए, यही वर्ड जो यूज किया जाता है वो समुद्री यात्रा के लिए यूज किया जाता है, तो अपना सी ऑप्शन यहाँ पे सही हो जाएगा। अशोक के अभिलेखों में किस लिपि का प्रयोग किया किया गया है? अब देखो ब्राह्मी खरोष्ठी आपने शुरू में पढ़ा था, आपको याद आ गया होगा। तो यहाँ पे एक बार ऑप्शन को ध्यान से देखो, कुछ क्वेश्चन तो ऐसे हैं जो बिल्कुल ऑप्शन से पकड़ लोगे। फारसी बिल्कुल नहीं है, देवनागरी बिल्कुल नहीं है, इनमें से कोई नहीं होगा क्योंकि यहाँ पे ब्राह्मी दे रखा है। तो ऑप्शन ए जो है ये आपका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा, ब्राह्मी लिपि। अगला है मुद्रा शास्त्र जो है वो उसका मतलब क्या होता है? तो सिक्कों का जो अध्ययन होता है उसको मुद्रा शास्त्र कहते हैं। जेम्स प्रिंसेप ने अशोककालीन ब्राह्मी लिपि का अर्थ कब निकाला था? मैंने आपको शुरू में ही बताया था 1830 के दशक में। अब 1830 के दशक में क्या आएगा? 1838 आएगा। इंपॉर्टेंट बहुत ज्यादा है, पेपर में पूछ सकते हैं, ऐसे भी पूछ सकते हैं ऑप्शन देखिए 1830 का दशक या फिर डायरेक्ट 1838 भी दे सकते हैं, दोनों आपको याद होने चाहिए। कनिष्क जो है वो डैश शासक था, तो कुषाण शासक हो जाएगा। इसके बाद है कि अभिलेख की साक्ष्य सीमा क्या होती है? कुछ सीमा होती है, कुछ लिमिटेशन होती है, धुंधले अक्षर हो जाते हैं, कई बार अभिलेख टूट जाते हैं, नष्ट हो जाते हैं, तो ये सभी इसके साक्ष्य सीमा हो जाएगी, यानी कि डी। अगला क्वेश्चन है कि मौर्य साम्राज्य का अंत जो है वो कब हुआ? ठीक है, तो ये एक सौ पिचासी बीसी के आसपास की बात है, इंपॉर्टेंट है, याद रखिए। अगला क्वेश्चन है हर्षवर्धन कौन थे या फिर ये कहाँ के शासक थे? तो ये कन्नौज के शासक थे, इंपॉर्टेंट है, याद रखना है आपको, ठीक है। अगला है कि धम्म के सिद्धांत की शुरुआत किसने की थी? तो अशोक, ये आपको याद ही है। मौर्य साम्राज्य की सैनिक गतिविधि किसके द्वारा संचालित की जाती थी? देखिए एक समिति होती थी और छह, एक समिति होती थी और छह उप समिति होती थी, ठीक है। तो यहाँ पे ऑप्शन पहला देखिए, एक समिति और कोमा डाल देता हूं मैं यहाँ पे, छह उप समिति, ठीक है। जातक कथा जो है, जातक कथाएं जो मिलती है वो किससे संबंधित है? तो वो बुद्ध यानी भगवान बुद्ध से संबंधित है। भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे। अब देखो वैसे तो यहाँ पे आंसर दो तरह के आएंगे, कुषाण शासकों ने जारी किए थे क्योंकि ऐसा ज्यादातर इनको इनको इसलिए माना जाता है क्योंकि इन्होंने शुद्ध सिक्के जारी किए थे, यानी शुद्ध सिक्के सोने के जारी किए थे कुषाण शासकों ने, तो पहले नंबर पे इसीलिए इनका नाम लिया जाता है, वरना इनसे पहले भी आ, सिक्के जारी किए गए थे पर वो अच्छी क्वालिटी के नहीं थे, तो इसलिए उनका नाम नहीं आएगा, ठीक है, अन्य शासकों का, कुषाण का ही आएगा। इसके बाद है कि डैश एक ऐसा भूखंड है जहां कोई जन बस जाता है, तो जनपद कहा जाता है इसको। और यहाँ पे जो हमारे क्वेश्चन वो खत्म हो जाते हैं। तो ये जो सेकंड चैप्टर था इसके जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो सारे मैंने आपको बताए और बिल्कुल डीप एनसीईआरटी को निचोड़ दिया है बिल्कुल, मैंने सारे डीप क्वेश्चन कराए हुए हैं और उम्मीद है कि इनमें से ही आपके क्वेश्चन पेपर में देखने को मिलेंगे। तो क्वेश्चन की लैंग्वेज घुमाई जा सकती है, याद रखिए यही क्वेश्चन आपको अलग लैंग्वेज में पूछे जा सकते हैं, ऑप्शन चेंज कर देंगे वो आपके सामने, क्वेश्चन यही रहने वाले हैं, ठीक है, क्योंकि इससे बाहर क्वेश्चन बनते नहीं है। पूरी एनसीईआरटी बताइए। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग सभी को, जय हिंद, जय भारत।